तो दोस्तों एक वर अपका फिर से सवागत करता प्राइब प्रॉपर्टी आप देखरे हैं दोस्तों यह 63 गच के 3 मकान हैं आप देखरे हैं 1,2,3 तीनों मकान अभी खाली हैं लोकेशन में पता दूँ लालकवा, गाजेबाद, माल्स रोवर पार्क में आपको यह मकान मिलने वाले हैं 20 फिट का रोड है सामने जो आप देख रहे हैं 20 फिट के रोड के सामने आपको 63 गच के 3 मकान मिल जाते हैं तो दोस्तों चलिए मैं दिखा देता हूँ यह किस तरह का बना हुआ है और किस तरह का आपके बजट में भी आने बाला है हम इस पर फाइनेंस की बात करें तो इस पर आपको 80-85 परचन तक का फाइनेंस हो जाएगा जहाँ पर आपको सारी फैसिलेटी जैसे इसकूल हुआ, हॉस्पिटल हुआ, मार्किट हुआ, everything जरूत की सारी चीजें आपको पॉलोनी के अंदर ही प्रोवाइड हो जाती है तो चलिए दोस्तों दिखा देता हूँ यह 63 गच का मकान किस तरह का बना हुआ है तो दोस्तों आप देख रहे हैं होंगे, 20 फिट का रोड से आपको 3 से 4 स्टेर्स कुछ इस तरह की मिल जाएगा काफी उच्छा मकान आपको यह मिलने वाले हैं, तीनों लाइट तरह से देखा जाए और काफी economic price पर, इस पर आपको दो डोर मिल जाएंगे, एक आपको बड़ा bike की parking के साथ डोर मिल जाता है और एक आपको यह दूसरा बैठक के लिए बाहर से बाहर एक डोर मिल जाता दोस्तों चलिए दोस्तों एंटर कर लेते हैं, तो सामने आप मेरे देख रहे हैं हुए कुछ इस तरह की आपको यह bike की parking मिल जाएगी, यह देखिए काफी सांदर आपको color combination के साथ यह साथ गच का मकान मिलने वाला है फ्रेंट मैंने आपको बताया है, इसका 15 x 36, 15 x 36 के एसपास का इस यह मकान होने वाला दोस्तों और जैसी हम आप देख रहेंगे कि एंटर करते हैं पार्किंग के साथ और काफी बड़ा स्पेस आपको यह किचिन के सामने मिल जाएगा यह देखिए किचिन देखिए काफी सांधार आपको यह किचिन मिल जाएगी यह देखिए इस पेस देखिए किचिन के सामने काफी अच्छा इस पेस मिल जाता है और लेंडर पर डिजाइन देखिए वाल काफी अच्छा डिजाइन आपको यह खुला-खुला यह लगने वाला दोस्तों 63 गच का मकान काफी एकॉनमिक प्राइस पे यह देखे कुछ इस तरह के आपको वर्प मॉडुलर किचिन में मिल जाएगा यह आपके पार्किंग हो गई पार्किंग के जस्ट आप देख रहे हुए किसी भी भाई ने जिसी मकान पर्चेज किया और आपको यह रेंट पर दे दिया तो आप इस गेट को लगा लीजिए गेट लगाते ही यह आप सेपरेट हो जाएंगे बिलकुल बहर से बहर कोई भी क ग्रायदार है आप उसको उठा सकते हैं वह उपर जा सकता है तो सेपरेट देखिए काफी अच्छा स्परेट इस चीज़ को दान में रखके यह मकान बनाया गया है यह च्छोटी च्छोटी चीजें मकान को बनाने में दान रखी गई है वेंटिलेसिन के सामने उपर अबटों मिल जाती है तो काफी चाव पर मिल जाता है सांधा बैटक लेकिक काफी सांधा आपको यह बैटक मिल जाएगी ढिंगा काफी संदर के साथ MKS आफ आको यह यह और शोट ऊच्छ पीड गेस्टर में मिलने वाला जिस्तों यह 63 कच का मकान है काफी अच्छा लोग कलर कॉम्बनीशिन के साथ यह मकान आपको मिल जाता दोस्ते वासरूम में आपको दिखा देता हूं वासरूम भी काफी सामदार है टाइल बेखिया काफी अच्छी टाइल्स आपको वासरूम में मिल जाएगी वेंट लेशन आप देखेंगे दोस्तों पीछ आपको इवेंट लेशन मिल जाता है काफी बड़े स्पेस के साथ ही वह सुन भी आपके मिल ले वाला है जो बैट्रूम होने वाला है कुछ इस तरह का आपको बैट्रूम मिल जाएगा काफी अच्छा है इस तरह का आपको बैट्रूम होगा एक बैट्रूम होगा और किछी काफी इच्छा इस पेस आपको किछीन के सामने मिल जाता है यह देखेंगे तो काफी सांदर इस पार इस तरह का मिलेगा काफी सांदर आपको शक्तर मिल जाया गाएगा वैंटिलेशन के लिए आपको सामने एक विंडो है प्रोपर संलाइट जिसे की आपी रहे और हाई राइस बिल्डिंग भी आपको यह पर इच्छी मिल जाएगी है देखिए तो दोस्तों फिलाल यह मैंना मकाम दिखाया आपको तड़ेशन का मकान यह हुने वाला है जिस पर आपको असी से पिचासी परसं तक का फाइनस हो जाएगा तीनों मकान अभी खानी है जो जोन साब आपको मन जोन साब आपको अच्छा लगता है वो आप भूक करा सकते हैं दोस्तों और इसी तरह की प्रोपर्टी देखने के लिए अभी तक दोस्ता आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक और सेर कर ना ना भूलें मिलते हैं अगली नेक्स्ट प्रोपर्टी के साथ जब तक के लिए टेक केर बबाए थेंक यू